आइए हम प्रार्थना करेंगे। प्रेमी परमेश्वर, आपके सन्मुख में शाम के समय आते हैं। आपने सुंदर सा मौका हमारे जीवन में दिया, इसलिए आपका धन्यवाद देते प्रभु जी। पिछले हफ्ते भर आप हमारे साथ रहे, हर दुख मुसीबत बीमारी एक्सीडेंट से बचा के रखा, इसलिए आपका धन्यवाद देते प्रभु जी। आज के Bible study को आपके हाथों में देते प्रभु जी। जो वचन से प्रभु जी हम सीखते हैं प्रभु जी, उसके प्रभु जी उसको समझने के लिए, उसके अनुसार चलने के लिए हम सबको मदद करिए प्रभु जी। हर डिस्टर्बेंसेस को हम कैंसिल करते प्रभु जी। छोटी सी विनती आपके बेटे यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, सुन और कबूल कर, आमीन आमीन आमीन। पिछले हफ्ते हमने Bible Study में पश्चाताप के बारे में देखा, और जब हम पश्चाताप करते हैं तब हम इनडायरेक्टली परमेश्वर से क्या कर रहे हैं, अपनी गलतियों को मान रहे हैं, और परमेश्वर क्या करता है, उसे उन्हें माफ़ करता है। तो आज का जो Bible Study है उसमें हम खास तौर से देखेंगे माफ़ी के ऊपर। जब परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया और मनुष्य ने पाप किया, उस कारण क्या हुआ, हर एक व्यक्ति, हर एक मनुष्य जो इस पृथ्वी पे था, है और होगा, वो आदम और हव्वा के पाप के वजह से क्या हुआ, हर एक व्यक्ति पापी बना। पाप ही एक ऐसी चीज़ है जो मनुष्य को स्वर्ग से दूर रखती है, क्योंकि स्वर्ग जो है वो एक पवित्र स्थान है और कोई भी बुराई वहाँ पे कभी भी प्रवेश नहीं कर सकती। तो स्वर्ग जाने की जो कुंजी है वो है क्षमा, और यदि परमेश्वर हमारे पाप क्षमा कर दे तो कोई भी हमें वहाँ प्रवेश करने से नहीं रोक सकता। लेकिन पापी मनुष्य के लिए क्षमा ही उसके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण समस्या बन जाती है। कहने का मतलब है, नए नियम में क्षमा जो है वो मसीह के बलिदान और अनुग्रह की भूमि पर पापी को उसके पापों से अलग करना है। मतलब जब हम नए नियम में पापों की क्षमा मांगते हैं, वो उसका बेस जो है वो दो चीज़ है, एक यीशु मसीह का बलिदान और दूसरा उसका अनुग्रह। ये दो चीज़ के वजह से क्या होता है, हम हमारे पापों की क्षमा पाते हैं। जैसे हम क्या हैं, हम इंडियंस हैं, हम हमारा वो हम यहाँ पे जन्मे हैं, तो हम कहीं पे भी जाते हैं तो हम क्या बोलते हैं, मैं हिंदुस्तानी हूँ, मैं इंडियन हूँ। तो वैसे ही उस बेसिस पे हमें जज किया जाता है। अगर आप कोई बाहर के कंट्रीज़ में जाओगे तो क्योंकि आपने यहाँ जन्म लिया है उस बेसिस पे आपको वहाँ पे क्या मिलता है, रिस्पेक्ट मिलेगा। अगर आप ऐसे कंट्री से हो जहाँ पे गलत काम होता है तो आपको उसी तरीके से वहाँ पे बदनामी भी सहनी पड़ेगी। तो वैसे ही जब हम क्षमा मांगते हैं तो हमें क्षमा क्यों मिलती है? क्योंकि यीशु मसीह हमारे लिए मरा, गाड़ा गया और तीसरे दिन जी उठा। और दूसरा, अनुग्रह के वजह से। अगर यीशु मसीह नहीं आता तो हम अनुग्रह में कभी भी नहीं रह पाते। तो पहला सवाल ये होता है कि क्षमा का रचयिता कौन है, ऑथर कौन है? तो सब वो सबसे पहला है सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर। क्योंकि मनुष्य ने पाप किया तो उसने क्या किया, परमेश्वर के नियम को तोड़ा। परमेश्वर ने बोला पाप नहीं करना, पेड़ का फल नहीं खाना, सब खाना पर इसका नहीं खाना। आदम हव्वा पाप करते हैं तो उन्होंने जो पाप किया वो किसके विरुद्ध पाप किया? परमेश्वर के विरुद्ध पाप किया। तो जब परमेश्वर के विरुद्ध पाप किया तो केवल परमेश्वर ही हमारे पापों को क्षमा कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप आते हैं या कोई व्यक्ति आता है और मेरा फ़ोन चुरा लेता है, तो वो क्या कर रहा है, वो मेरे विरुद्ध पाप कर रहा है, मेरे से गलती कर रहा है। कल उसको लगेगा कि नहीं, मुझे फ़ोन नहीं चुराना था, और वो आता है, बोलता है सर मैंने आपका फ़ोन चुराया, मुझे माफ़ करें। मैं बोलूँगा मैंने माफ़ किया, क्योंकि उसने मेरे विरुद्ध पाप किया। लेकिन वहीं पे कोई व्यक्ति अगर भारत देश के कानून के खिलाफ कुछ करता है, अगर आप ऐसा कुछ करते हो जो संविधान के खिलाफ है, अगर आप ऐसा कुछ करते हैं जो भारत के किसी कानून को उल्लंघन करता है, तो क्या मैं उसके लिए आपको क्षमा कर सकता हूँ? नहीं कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि आपने जो गलत किया है वो देश के खिलाफ किया है। तो वैसे ही जब हम परमेश्वर का कानून तोड़ते हैं या परमेश्वर के खिलाफ जाते हैं और पाप करते हैं, तो पृथ्वी पर कोई भी व्यक्ति नहीं है जो उसे क्षमा कर सकता है। ये समझना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ परमेश्वर ही है जो हमारे पापों को माफ़ कर सकता है। जब हम लूक 7:49 पढ़ते हैं, लूका 7 उसका उनचा उनपचास, वहाँ लिखा है, तब जो लोग उसके साथ भोजन करने बैठे थे वे अपने अपने मन में सोचने लगे, ये कौन है जो पापों को भी क्षमा करता है। तो जब यीशु मसीह पृथ्वी पे थे, यीशु मसीह लोगों के पाप क्षमा करते थे। फिर उसके बाद जब हम मरकुस 2 उसका 7 पढ़ते हैं, वहाँ पे भी हम देखते हैं लिखा है, ये मनुष्य क्यों ऐसा कहता है, ये तो परमेश्वर की निंदा करता है, परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप क्षमा कर सकता है। तो हमारा पहला प्रश्न कौन है? क्षमा का रचयिता कौन है? परमेश्वर है। तो यहाँ हम दो जगह हम देखते हैं कि दोनों ही मामले में यहूदी जो थे, जो यीशु मसीह को जज कर रहे थे कि ये कौन होता है पाप क्षमा करने वाले, वो क्या है? वो सच है, क्योंकि परमेश्वर ही है जो क्या करता है, हमारे पापों को क्षमा करता है। इसीलिए जब हम परमेश्वर का नियम तोड़ते हैं तो हमें किसी इंसान के पास नहीं जाना, बल्कि हमें परमेश्वर के पास जाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने कुछ ऐसा किया है जिसके वजह से आप जिस प्रकार, फॉर एग्जांपल, अगर आपने माता-पिता का निरादर किया, ठीक है, वहाँ पे हम जानते हैं कि वचन कहता है कि अपने माता-पिता का निरादर ना करना। तो आपको समझना है कि यहाँ पे आपने परमेश्वर का भी विरोध किया है, माता-पिता का भी विरोध किया है। तो वहाँ पे क्या करना है, आपको परमेश्वर से भी माफ़ी मांगना है, अपने माता-पिता से भी माफ़ी मांगना है। लेकिन ऐसे बहुत से पाप, ऐसे बहुत सी गलतियाँ हैं जो हम परमेश्वर के विरोध करते हैं, हमारी सोच में, हमारे व्यवहार में। और जब हम जब हम गलत डिसीशंस को लेते हैं और हमें हम जीवन को चलते हैं और हम हमको फ़र्क नहीं पड़ता परमेश्वर क्या सोचता, हमें हम मनुष्य को खुश करने वाले बन जाते हैं और हम हम क्या करते हैं, अपनी इच्छा के अनुसार क्या करते हैं, अपने जीवन को व्यतीत करते हैं। तब हम किसके विरुद्ध पाप कर रहे हैं? परमेश्वर के विरुद्ध पाप कर रहे हैं। तो इसीलिए क्षमा के लिए कभी भी हमें मानवीय मध्यस्थता के पास हमें नहीं जाना है, सीधे उसके पास जाना है जिसके विरुद्ध हमने पाप किया है। तो बहुत ज़रूरी है कि यीशु जो है वो परमेश्वर भी है और वो परमेश्वर का पुत्र भी है, इसीलिए वो पाप क्षमा कर सकता है। ये समझना बहुत ज़रूरी है। जब हम एक्ट्स 5:31 पढ़ते हैं, प्रेरितों के काम 5 उसका 31 वहाँ लिखा है, उसी को परमेश्वर ने प्रभु और उद्धारकर्ता ठहराकर अपने दाहिने हाथ पर उच्च कर दिया कि वह इस्राएलियों को मनफिराव की शक्ति और पापों की क्षमा प्रदान करे। किसके बारे में लिखा है? यीशु मसीह के बारे में लिखा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो पाप का रचयिता है, क्षमा का जो रचयिता है, जो क्षमा करता है, वो परमेश्वर है और साथ में यीशु मसीह भी है, क्योंकि दोनों एक है। तो दूसरा प्रश्न ये होता है कि क्षमा का माध्यम क्या है? जब हम क्षमा मांगते हैं वो किसके द्वारा हमें क्षमा मिलती है? तो जब हम प्रेरितों के काम 13 उसका 38 पढ़ते हैं, एक्ट्स 13:38 वहाँ लिखा है, इसलिए हे भाइयों तुम जान लो कि इसी के द्वारा पापों की क्षमा का सुसमाचार तुम्हें दिया जाता है। किसके द्वारा? इसी के द्वारा। वो कौन है? यीशु मसीह। नीचे में लिखा है that through this man, man जो है वो किसको बताता है? यीशु मसीह को बताता है। कहने का मतलब है कि ये जो संदेश है वो अद्भुत है। जो हम सुसमाचार सुनाते हैं कि जब आप यीशु मसीह पे विश्वास करोगे तो आपके सभी पाप मिटा दिए जाएंगे। तो जब हम मरकुस दो का नौ पढ़ते हैं, वहाँ पे यीशु मसीह बोलते हैं, सहज क्या है? क्या लकवे के रोगी से यह कहना कि तेरे पाप क्षमा हुए, या यह कहना कि उठ अपनी खाट उठा और चल फिर? तो कहने का मतलब है प्रियो कि यीशु मसीह जो है वो हमारे पापों को क्षमा करता है। वो है माध्यम जिसके वजह से परमेश्वर भी हमारे पापों को क्षमा करता है। तो आप बोलेंगे यहाँ पे तो यीशु मसीह थे दुनिया में, अभी यीशु मसीह नहीं है। ये सही है कि यीशु आज यहाँ शारीरिक रूप से नहीं है, परंतु वो यहाँ अदृ-, अद-, अदृश्य रूप से हम में से प्रत्येक को क्षमा करने के लिए तैयार है। कहने का मतलब है जब हम अभी भी अगर हम आंख बंद करते हैं और हम हमारे पापों को बोलते हैं कि मुझसे ये गलती हुई है, तो वो अभी इसी वक्त जहां आप बैठे हैं वहां पे भी वो आपके पापों को क्षमा करता है। तो इसलिए क्षमा के लिए आपको चर्च आना है या कोई जगह पे जाके आपको करना है, ऐसा नहीं है। आप जहां हो, जैसे हो, जिस अवस्था में हो, वहाँ पे जब आप बोलोगे प्रभु जी मुझसे माफ़, मुझसे गलती हुई, मुझे माफ़ करिए, वो क्या करेगा? हमारी गलतियों को क्षमा करेगा। तो तीसरा सवाल ये उठता है कि क्षमा की नींव क्या है? अगर हम क्षमा मांग रहे हैं तो उसका फाउंडेशन क्या है, नींव क्या है? तो पहला चीज़ जो हमें समझना है कि क्षमा जो है वो परमेश्वर की करुणा के आधार पे दी जाती है। क्षमा इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि आप मराठी हो या आप सिंधी हो या आप केरल से हो, लेकिन क्षमा हमें इसलिए मिलती है क्योंकि परमेश्वर की करुणा के आधार पे वो हम पे दया दिखाता है। जब हम भजन संहिता 78 उसका 38 पढ़ते हैं, साम 78 वर्स 38, वहाँ लिखा है, परंतु वो जो दयालु है वो उनके अधर्म को ढांपता और उन्हें नष्ट नहीं करता, वह बराबर अपने क्रोध को ठंडा करता है और अपनी जलजलाहट को पूरी रीति से भड़कने नहीं देता। ये परमेश्वर है। वो क्या है? वो दयालु है। वो हमारे अधर्म को दिखा सकता है, लेकिन वो क्या करता है? उल्टा ढांपता है। वो हमें नष्ट नहीं करता और वो अपने क्रोध को ठंडा करता है। वो चाहे तो अभी चाहे तो एक ही सेकंड में हमको उखाड़ फेंक सकता है, हमें जला सकता है, राख कर सकता है। पुराने नियम में खड़े खड़े लोगों को परमेश्वर ने मारा है, गलत किया वहीं के वहीं मारा है। इवन उसके तंबू में जब एक व्यक्ति को बोला नहीं करना, उसने जब उल्टा किया वहीं के वहीं उसको मार दिया। तो वो परमेश्वर आज भी है, लेकिन वो क्या करता है? अपने क्रोध को ठंडा करता है। वो अपनी जलजलाहट को पूरी रीति से भड़कने ही नहीं देता, क्योंकि वो चाहता है कि वो अपनी करुणा दिखाए। वो चाहता है कि हम भी बचे। तो पहला जो नींव है वो क्या है? परमेश्वर की करुणा के आधार पे हमारी क्षमा होती है। दूसरा, क्षमा ईश्वरीय न्याय के आधार पे दी जाती है। ईश्वरीय न्याय के आधार पे मतलब जब हम पहला यूहन्ना एक नौ पढ़ते हैं, फर्स्ट जॉन वन नाइन, वहाँ लिखा है, यदि हम अपने पापों को मान ले तो वो हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है। यदि हम अपने पापों को मान ले तो वो क्या है? वो ईश्वरीय न्याय है। अगर तुम मान लोगे तो क्या होगा? तुम्हें माफी मिलेगी। ये परमेश्वर का स्टैंडर्ड है। परमेश्वर ये नहीं बोलता कि तुम्हें मेरे सामने इतना पैसा लाना है, ये सोना लाना है, ये बलि करना है। पुराने नियम में था बलियां, मनुष्य के जगह वो बलि करते थे, अपनी हैसियत के अनुसार वो बलि करते थे। जिसके पास पैसा है वो बकरा लाता था, जिसके पास नहीं है वो कबूतर लाता था। वो पुराने नियम में था। नए नियम में हमारे लिए कौन बलि हो चुका है? यीशु मसीह। तो हमको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तीसरी नींव जो है वो है क्षमा मसीह के लहू के आधार पे प्रदान की जाती है। किसके लहू के आधार पे? मसीह के लहू के आधार पे। जब हम इफिसियों एक उसका सात पढ़ते हैं, इफिशियंस वन सेवन वहाँ लिखा है, हमको उसमें उसके लहू के द्वारा छुटकारा अर्थात अपराधों की क्षमा उसके उस अनुग्रह के धन के अनुसार मिला है। उसके लहू के द्वारा छुटकारा अर्थात क्षमा। यीशु मसीह का लहू जो है वो हमारे पापों को क्या करता है? क्षमा करता है। बहुत साल पहले मैंने एक सपना देखा था। उस सपने में परमेश्वर ने मुझे, मुझे ही दिखाया, लेकिन परमेश्वर ने मुझे मेरी चमड़ी दिखाई।
और वो जो चमड़ी मुझे दिखाई उसमें कम से कम 10 से 15 लेयर दिखाए, और 10 से 15 लेयर में छोटे-छोटे लेयर्स के बीच में भी मैं ही हूँ। और धीरे-धीरे ये जो लेयर है वो क्या होता है, ये मरते जा रहा है पाप के वजह से। लेकिन जब मैं उस लेयर में बोलता हूँ प्रभु जी आपके लहू से धो के मुझे शुद्ध कर, ये जो लेयर रहता है वो फ्रेश होता जाता है। मतलब वो पाप को क्या करता है, यीशु मसीह का लहू मिटाते जाता है। वो बहुत ही अलग था। अपने आप को ही क्या कर रहा हूँ मैं, देख रहा हूँ कि जब मैं यीशु मसीह के लहू से माफ़ी माँगता हूँ, वो लहू आके मेरे शरीर को क्या करता है, म-, जो मर रहा है उसको जीवन देता है। तो वो लहू का काम है। इसलिए जब हम बोलते हैं तेरे लहू से मुझे धो ले तू प्रभु, तो वो लहू हम बोलते कुछ नहीं हो रहा, लेकिन वो लहू आज भी क्या करता है, आपके और मेरे पापों को धोता है। तो लहू जो है वो यीशु मसीह का जो कलवरी पे जो यीशु मसीह ने आपके और मेरे लिए मरा, उस वजह से क्या है, वो हमारे लिए फिरौती का काम करता है। और उस वजह से आप और मैं परमेश्वर के पुत्र और पुत्री बनते हैं। जब हम इज़ीकियल 18 उसका 4 पढ़ते हैं पुराने नियम में, इज़ीकियल 18 उसका 4, वहाँ पे परमेश्वर ने एक फैसला किया कि जो प्राणी पाप करेगा वो मर जाएगा। ये था पुराना नियम, इज़ीकियल 18 उसका 4। क्या लिखा है, देखो सबों के प्राण तो मेरे हैं, जैसा पिता का प्राण वैसे ही पुत्र का भी प्राण है, दोनों मेरे ही हैं, इसलिए जो प्राणी पाप करे वही मर जाएगा। ये पुराना नियम था। पहले क्या था, परमेश्वर पिता के पाप को पुत्र के पाप तक 4 जन्मों तक लेके जाता था, 4 जनरेशन्स। अगर मैंने पाप किए तो आने वाले 4 जनरेशन्स मेरे पाप को भोगेंगे। लेकिन एज़ेकियल 18 में परमेश्वर क्या करता है, थोड़ा सा बदलाव लाता है। अब जो प्राणी पाप करेगा वही मरेगा। लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि पाप जो है वो मृत्यु को लाती है, क्योंकि मनुष्य ने पाप किया और परिणाम स्वरूप उसे क्या होना चाहिए, अवश्य मरना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हम उत्पत्ति 2 का 17 पढ़ते हैं, वहाँ पे परमेश्वर ने बोला था कि भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष का फल नहीं खाना। क्या लिखा है? पर भले या बुरे के ज्ञान का जो वृक्ष है उसका फल तू कभी ना खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाएगा उसी दिन अवश्य मर जाएगा।
वहां पे आदम और हव्वा को लगा होगा मैं जैसे खाऊंगा मैं खत्म हो जाऊंगा, लेकिन परमेश्वर जो मृत्यु बता रहा था वो अलग मृत्यु था, वो आत्मिक मृत्यु था। और वो फल खाने के वजह से आप सोचो आज दुनिया में क्या है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री मतलब कपड़ों का बिजनेस। तब से क्या है, तब तो पहली बार परमेश्वर, पहले आदम और हव्वा ने क्या किया, अंजीर के वृक्ष से अपना कपड़ा बनाया। लेकिन परमेश्वर ने क्या किया, एक मेमने को मार के उसकी चमड़ी से क्या किया, उनके लिए कपड़ा बनाया। और तब से लेके आज तक हम क्या कर रहे हैं, हम कपड़े पहन रहे हैं। आज वार्डरोब्स भर के हैं, किसको छुपा रहे हैं हम? वो आदम और हव्वा के किए हुए पाप को छुपा रहे हैं। अगर वो नहीं करते तो आज हमको ऐसा नहीं रहना पड़ता था, आज बहुत चीज़ें अलग रहती थी। लेकिन जो पाप एदन की वाटिका ने की, उस पाप को छुपाने के लिए मनुष्य क्या है, अच्छे से अच्छा, महंगे से महंगा कपड़ा पहनता है, लेकिन वो पाप हमारे अंदर आज भी है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जब आदम और हव्वा के पाप को छुपाने के लिए परमेश्वर ने मेमने को काटा तो वहां पे कुछ हुआ, क्या बहा? लहू बहा। तो इसीलिए जब अब्रा, जब आदम ने देखा कि जब कपड़ा पहनाया तो क्या हुआ, वहां पे लहू बहा। इसलिए हो सकता है कि जब आदम ने अपने दोनों पुत्रों को बताया होगा ये कहानी, इसलिए जब कैन और हाबेल अपना बलि लेके परमेश्वर के सामने जाते हैं, हाबेल की भेंट स्वीकार की जाती है। क्यों? क्योंकि उसमें रक्त था। लेकिन वहीं पे कैन की भेंट अस्वीकार कर दी जाती है क्योंकि उसमें रक्त नहीं था। तो ये जो खून है, यीशु मसीह का खून, या स्टार्टिंग से लहू जो है वो दूसरे के लिए बहाया जाता था। और वहीं पे यीशु मसीह ने भी क्या किया, आपके और मेरे लिए अपना लहू बहाया। तो चौथा सवाल ये आता है कि क्षमा की क्या है, पूर्णता क्या है। जब हम क्षमा मांगते हैं तो क्या वो सिर्फ 50% करता है, 100% करता है या 99% करता है? तो ये समझना है कि जब यीशु पाप को क्षमा करता है वो सभी को क्षमा करता है, 25% नहीं, 50% नहीं, 100% क्षमा करता है। जब हम लूक 7:47 पढ़ते हैं, लूका 7:47 वहाँ लिखा है, इसलिए मैं तुझसे कहता हूँ कि इसके पाप जो बहुत थे क्षमा हुए, क्योंकि इसने, क्योंकि इसने बहुत प्रेम किया, और जिसका थोड़ा क्षमा हुआ है वो थोड़ा प्रेम करता है। तो कहने का मतलब है जिसके बहुत पाप है उसके पूरे पाप क्षमा होते, जिसके थोड़े हैं उसके थोड़े पाप क्षमा होते। लेकिन जो व्यक्ति को समझ में आता है कि परमेश्वर ने मेरे कितने पाप को क्षमा किया, उतना वो परमेश्वर से प्रेम करता है। अगर आपको लगता है कि मैं बहुत अच्छा हूँ, मुझमें पाप नहीं है, तो सर्विस में उसका उत्तर मिलेगा। तो कहने का मतलब है कि जितना आप अपने आप को समझोगे कि मैं कितना बड़ा पापी हूँ, उतना ज़्यादा आप परमेश्वर से प्रेम करोगे। जब हम भजन संहिता 103 उसका 3 पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है, वही तो तेरे सब अधर्म को क्षमा करता और तेरे सब रोगों को चंगा करता। वही तो तेरे सब, इंग्लिश में ऑल, ऐसा नहीं है 50%, हाफ, क्वार्टर, लेकिन ऑल, सब पापों को क्षमा करता है। जब हम भजन संहिता 32 उसका 1 और 2 पढ़ते हैं, वहां पे हम देखते हैं लिखा है, क्या ही धन्य है वह जिसका अपराध क्षमा किया गया और जिसका पाप ढांपा गया हो। क्या ही धन्य है वह मनुष्य जिसके अधर्म का यहोवा लेखा ना ले और जिसकी आत्मा में कपट ना हो। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि क्या ही धन्य है वो पुरुष। हम धन्य हैं क्यों? क्योंकि हमारे पापों को, हमारे अधर्म को क्षमा किया जाता है। लेकिन एक पाप है जिसकी कोई माफी नहीं है, वो है मत्ती 12:31। हर एक पाप की माफी है, लेकिन एक पाप है जिसकी माफी नहीं है। उसमें लिखा है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि मनुष्य का सब प्रकार का पाप और निंदा क्षमा की जाएगी, परंतु पवित्र आत्मा की निंदा क्षमा ना की जाएगी। इसलिए जब हम प्रभु में हैं, जब हम मसीह जीवन में चलते हैं, अगर कोई चीज़ हमें समझ में नहीं आती, चुप रहो। कोई इंसान बहुत रो रहा है, कोई इंसान एकदम से चिल्ला रहा है, कोई इंसान एकदम से कांप रहा है, कोई इंसान गिर जाता है, हंसना नहीं है, वो पवित्र आत्मा का काम है। आप कुछ भी पवित्र आत्मा के खिलाफ करोगे, आप उसके लिए कुछ भी कर लो, पाप की माफ़ी नहीं है। हर एक माफ, हर एक पाप माफ किया जाएगा, लेकिन पवित्र आत्मा की निंदा क्षमा ना की जाएगी। इसीलिए बहुत सेंसिटिव होते हुए हमें मसीह जीवन जीना है। कुछ लोग हैं जो अन्य भाषा का मजाक उड़ाते हैं। मैंने पासबानों को देखा है जो अन्य भाषा को कॉपी करके मजाक उड़ाते हैं। वो ये नहीं समझ रहे हैं कि वो कितना बड़ा अपने लिए गड्ढा खोद रहे हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि अगर कुछ नहीं समझ में आता उसको समझो, पूछो, सीखो, लेकिन मजाक मत उड़ाओ। मजाक उड़ाओगे तो आप अपने हाथ से अपने लिए ग्रेवयार्ड में गड्ढा खोद रहे हो। तो बहुत ज़रूरी है कि पवित्र आत्मा के खिलाफ हमें पाप नहीं करना है।
बहुत समझदारी से हमें चलना है। तो यदि एक भी पाप माफ नहीं किया गया तो वो व्यक्ति स्वर्ग नहीं जा सकता, बल्कि नरक में अनंत काल व्यतीत करने के लिए मजबूर होगा। आपको लगेगा, क्योंकि प्रकाशित वाक्य 21 उसका 27 हम पढ़ते हैं, रेवलेशन 21:27, वहाँ क्या लिखा है? स्वर्ग के बारे में लिखा है। क्या लिखा है? परंतु उसमें कोई अपवित्र वस्तु या घृणित काम करने वाला या झूठ का गढ़ने वाला किसी रीति से प्रवेश ना करेगा, पर केवल वे लोग जिनके नाम मेमने के जीवन की पुस्तक में लिखे हैं। तो कहने का मतलब है, क्यों मैं हमेशा बोलता हूँ पश्चाताप करो, मैं क्यों बोलता हूँ जांचो? क्योंकि जितना हम अपने आप को जांचेंगे, जितना हम अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगेंगे, उतना हम क्या रहेंगे? साफ रहेंगे। लेकिन अगर हम अपने आप को जांचेंगे नहीं, हम अपनी गलतियों को मानेंगे नहीं, हमारा जो पाप है वो क्या होगा? बढ़ता जाएगा। तो आप बोलेंगे एक पाप से क्या हो सकता है? एक पाप से क्या हुआ? आज पूरी दुनिया पाप में है। ये है एक पाप का इफेक्ट। हम बोलेंगे मेरे तो 25 पाप होंगे, क्या होता? लेकिन आदम और हव्वा के एक पाप की वजह से पूरी सृष्टि खराब हो गई। तो इसलिए कभी नहीं सोचना कि मेरा एक पाप, मेरा छोटा सा पाप, ये तो चलेगा। नहीं चलेगा। गलती हुई है, इमीडिएट माफ़ी मांगो। गलती हुई है तो परमेश्वर के साथ सुलह करो, अपनी गलती मानो। और जब भी पवित्र आत्मा अगुवाई करे, कभी-कभी मैं बैठता हूँ तो 6-7 साल पुराना, कभी-कभी 12 साल पुरानी बात मुझे याद आती है और मुझे लगता है कि मैंने गलत किया, मैं वहीं पे माफ़ी माँगता हूँ। परमेश्वर मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, मैंने बोला, मैंने उस भाई का दिल दुखाया, मैंने उस बहन का दिल दुखाया, मैंने घमंड किया, मुझे माफ़ करो। तो इसीलिए वो समय होना बहुत ज़रूरी है आपका और परमेश्वर के बीच में कि परमेश्वर मैंने क्या गलती की, मुझे बता, ताकि मैं सही रूप से चल सकूं। तो पांचवा चीज़ जो है, प्रश्न है, वो है अधिकार। हमारे जीवन में क्या है? हमें क्षमा का अधिकार है। ये हमारा वर्तमान अधिकार है। बहुत से लोग जीते हैं, मरने के बाद वो सोचते हैं कि हो सकता है मैंने कुछ अच्छे कर्म किए होंगे तो मैं अलग इसमें जाऊंगा। उनको नहीं पता उनके जीवन में क्या होने वाला है। लेकिन सुसमाचार जो है वो एक ऐसा क्षमा देता है जो वर्तमान के लिए है। जब हम अभी जी रहे हैं, हम जानते हैं कि मुझे माफ़ी मिली है। जैसे हमने पहले पढ़ा इफिसियों 1:7, वहाँ क्या लिखा है? हमको उसमें उसके लहू के द्वारा छुटकारा, अर्थात अपराधों की क्षमा, उसके उस अनुग्रह के धन से, धन के अनुसार मिला है। मतलब वर्तमान में, अभी।
आज जब आप जीते हैं तो आप उस विश्वास के साथ चलते हैं कि मेरा, मुझे माफ़ी मिली है। आपने कल कुछ गलत किया होगा, जब आपने माफ़ी मांगा तब क्या हुआ? आपको माफ़ी मिली, आपको परमेश्वर ने माफ़ किया। तो इसीलिए जब हम किसी को सुसमाचार सुनाते हैं तो हमारा जो गॉस्पल है, हमारा जो सुसमाचार है, वो पॉजिटिव है, सकारात्मक है, नेगेटिव नहीं है। किसी को हमको नेगेटिव में लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उनको हम बोल सकते हैं कि जब तू विश्वास करेगा तेरे पाप क्षमा की जाएंगे। उसके लिए तुझे मरने के बाद कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ अच्छे कर्म करेगा तो कुछ अच्छा होगा नहीं। अभी आज विश्वास करो, आज क्या मिलेगा? माफ़ी मिलेगा। तो सेकंड लास्ट प्रश्न ये उठता है कि क्षमा करने की शर्तें क्या हैं। अगर हम चाहते हैं कि मेरे जीवन में परमेश्वर मेरे पाप को क्षमा करे तो उसकी शर्तें क्या हैं? तो पहला है पश्चाताप करना। हमने पिछले हफ्ते पश्चाताप के ऊपर पूरा देखा है। जब हम प्रेरितों के काम पाँच उसका इकतीस पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है, उसी को परमेश्वर ने प्रभु और उद्धारकर्ता ठहराकर अपने दाहिने हाथ पर उच्च पर कर दिया कि वह इस्राएलियों को मन फिराव की शक्ति और पापों की क्षमा प्रदान करे। तो मन फिराव की शक्ति वो क्या है? पश्चाताप। तो क्षमा से पहले क्या आता है? पश्चाताप। आप जब तक गलती नहीं मानोगे तो परमेश्वर आपको माफ नहीं कर सकता। और पश्चाताप पाप से परमेश्वर की ओर मुड़ना है। अगर आप बोलते हो प्रभु जी मुझे माफ़ कर, मैंने ये गलती किया, और दो मिनट के बाद फिर से आप वही करते हो, तो वो पश्चाताप नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, एक पिता है, पिता अपने बेटे के साथ में एक नदी के पास है। पिता अपने बेटे को बोलता है नदी में नहीं जाना, वहाँ पे क्या है? वहाँ पे एलिगेटर्स हैं, वहाँ पे क्रोकोडाइल है, मगरमच्छ है। तो पिता सो जाता है, बेटा वहीं खेलता है। थोड़ी देर के बाद बेटा बोलता है मगरमच्छ तो दिख नहीं रहे, गर्मी हो रही है, चलो मैं क्यों ना डुबकी लगाऊं। वो पापा की बात को नहीं समझता। पापा ने बोला है पानी में नहीं जाना, वो जाता है। थोड़ी देर बहुत अच्छा रहता है, एकदम से एक मगरमच्छ निकल के आता है। वो चिल्लाता है, एकदम से पापा आते हैं, उसको बचाते हैं। लेकिन जब वो बचाते हैं उस प्रक्रिया में वो मगरमच्छ उन, उसके पिता को काटता है, वो जख्मी होता है। और जख्मी होने के बाद बच्चे, बच्चे को बचा के बाहर लाता है और उसके बाद फिर भी बोलता है बेटा नहीं जाना, मगरमच्छ है।
वो मरहम पट्टी लगाता है, वहाँ पे बैठता है, पाँच मिनट के बाद देखता है तो बेटा फिर से पाप पानी में। इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे परमेश्वर के क्षमा को एक्सप्लॉइट करना। एक्सप्लॉइट करना मतलब उसका गलत इस्तेमाल करना। फॉर एक, एक और एग्जाम्पल, आप एक दिन रोड से जा रहे हो, पानी में कोई व्यक्ति सुसाइड करने को कूद रहा है, वो कूद जाता है। आप एक, आपको स्विमिंग आती है, आप भी कूदते हो, उसको बचा के बाजू में लेके जाते हो, बोल, बोलोगे क्यों मर रहा है, परमेश्वर तेरे से प्रेम करता है, सब बताओगे, सुसमाचार सुनाओगे। वो बोलता मत कर, वो बोलेगा नहीं करूंगा भाई, नहीं करूंगा। आप जाते हो, किक मारते हो, बाइक पे बैठते हो, देखते हो तो फिर से कूद गया। आप जाओगे बचाने फिर से, प्रभु का प्रेम है तो फिर से जाओगे। लेकिन फिर से उतना समय बिताने के बाद फिर आप बाइक में बैठे हो, तीसरी बार भी कूदेगा, तो आप क्या बोलोगे? मर। करोगे कि नहीं करोगे? हम इंसान हैं, लेकिन परमेश्वर नहीं करेगा। इसीलिए परमेश्वर ने क्या किया, एक ही बार में एक मौका दे दिया यीशु मसीह, कि जो उस पर विश्वास करेगा वो नाश नहीं होगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि जब हम अपने पाप को करते जाते करते जाते करते जाते हैं, हम किसको मूर्ख बना रहे हैं? यीशु मसीह को। वो तो मर गया ना, उसका लहू तो है, चलता है, करो। लेकिन जब हम बहुत बड़े गड्ढे में गिरेंगे तब समझेगा अरे मुझे नहीं करना था। तो जब हम प्रेरितों के काम दो उसका अड़तीस पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है, पतरस ने उनसे कहा मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा ले, तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं पहला चीज़ क्या करना है, पश्चाताप। ये शर्त है, अगर हम चाहते हैं कि हमारे पापों की माफ़ी हो तो पहला चीज़ क्या करना है, पश्चाताप। एक्सेप्ट करना कि मुझसे गलती हुई है, प्रभु जी मैंने तेरे विरुद्ध, मनुष्य के विरुद्ध पाप किया, मुझे माफ़ कर। दूसरा चीज़ विश्वास। जब हम लूका सात पचास पढ़ते हैं, वहाँ पे लिखा है, पर उसने स्त्री से कहा तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया, कुशल से चली जा। तो कहने का मतलब है पश्चाताप जो है वो विश्वास और क्षमा को जन्म देता है। जब जितना आप पश्चाताप करोगे उतना आपको पता है कि मैं कितना पानी में हूँ, मुझ में कितनी कमी है। और जब आप समझोगे कि हाँ परमेश्वर मुझे माफ़ करता है, तब आपका परमेश्वर के प्रति विश्वास क्या होगा, मजबूत होगा। ये पश्चाताप के वजह से आपके जीवन में क्या होगा, विश्वास बढ़ेगा और आप परमेश्वर की क्षमा को एक्सपीरियंस कर पाओगे। पहला क्या करना है, पश्चाताप। दूसरा विश्वास। तीसरा पाप स्वीकरण। जब हम पहला यूहन्ना एक उसका नौ पढ़ते हैं, पहला यूहन्ना एक उसका नौ, उसमें क्या लिखा है? यदि हम अपने पाप को मान ले तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म के शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है। क्या लिखा है पहले? इफ, यदि। ये चॉइस आपका है। परमेश्वर ये नहीं बोलेगा कि हाँ मुझे पता है मैं कंट्रोल ऑल्ट दबा के डिलीट कर देता हूं। नहीं, परमेश्वर बोलेगा यदि तुम अपने पापों को मानोगे तो मैं तुम्हारे पापों को क्षमा करूंगा। वो दिखाता है कन्फेशन। जब हम पश्चाताप करते हैं तो ये सब एक साथ हो रहा है, ये अलग-अलग चीज़ है लेकिन एक साथ हो रहा है। पश्चाताप कर रहे हैं तो हम विश्वास से क्या करते हैं? पाप स्वीकारते हैं। तो ये पश्चाताप का प्रोसेस है कि जब मैं माफ़ी मांगता हूँ, पश्चाताप करता हूँ, तो विश्वास है कि परमेश्वर मेरे पाप को क्या करेगा? माफ करेगा। अगर अंगीकार नहीं किया तो हमारे पापों की क्षमा नहीं मिलेगी। इसीलिए बहुत ज़रूरी है जब आप प्रार्थना करते हो तो आपको पवित्र आत्मा को बोलना है, पवित्र आत्मा मुझे मेरी गलतियां बता, पवित्र आत्मा मुझे बता कि मैं कहाँ डूब रहा हूँ, क्या चीज़ मैं गलत कर रहा हूँ। तो पवित्र आत्मा आपको एक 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 चीज़ें बताएगा। आप बोलोगे मुझे कुछ नहीं दिखाता, तो क्यों? क्योंकि आपको लग रहा है कि आप दूध के धुले हुए हो। जब आप परमेश्वर के साथ एक छोटे बच्चे के जैसे बैठोगे कि तू जो बताएगा मैं मानूंगा, तू जो बोलेगा मैं मानूंगा, और पवित्र आत्मा को बोलोगे, तब क्या होगा? वो प्रकट करेगा। जब हम भजन संहिता बत्तीस उसका पाँच पढ़ते हैं, वहां लिखा है साम थर्टी टू फाइव, जब मैंने अपना पाप तुझ पर प्रकट किया और अपना अधर्म ना छिपाया और कहा मैं यहोवा के सामने अपने अपराधों को मान लूंगा, तब तूने मेरे अधर्म और पाप को क्षमा कर दिया। ये कौन बोलता है? दाऊद। बतशेबा के साथ पाप करने के बाद वो ये बोलता है। ये दाऊद का अनुभव है और ये हमारा भी अनुभव हो सकता है कि अगर मैं परमेश्वर के सामने अपने अपराधों को मान लूंगा तो वो मेरे अधर्म और पाप को क्या करेगा? क्षमा करेगा। मानना, कन्फेशन बहुत ज़रूरी है। और आखिरी चीज़ जो हमें करना है वो है दूसरों को माफ़ करना। जब हम मत्ती छः पंद्रह पढ़ते हैं, वहाँ क्या लिखा? सिंपल रूल परमेश्वर का क्या लिखा है? यदि तुम मनुष्यों के अपराध क्षमा ना करोगे तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा ना करेगा। Simple and sweet.
अगर मैं उपवास और प्रार्थना और आंसुओं के साथ माफ़ी मांग रहा हूँ, मुझे बहुत कॉमेडी लगता है, बहुत लोग ये करते हैं, पूरे परिवार से बात नहीं कर रहे और यहाँ पे भैया ऐसा आग में इतना उछल कूद चिल्ला चोट, पत्नी पति के साथ नहीं आती और उन वो क्या बोलेंगे, वो नहीं होना चाहिए। पहले क्या करना है, मनुष्यों के अपराध माफ कर। हर एक व्यक्ति हमारे विरुद्ध कुछ ना कुछ क्या करता है, बोलता है, दिल दुखाता है, हमें जो हमको नहीं सम-, सोचना या हमको नहीं सुनना वो बोलता है या बोलती है। हमारी पत्नी कभी ऐसा कुछ बोलती है जो दिल को बहुत ठेस लगता है, या पति कुछ ऐसा बोलता है हमको बहुत ठेस लगता है, ऐसा कैसा बोल दिया। लेकिन हमें उसको क्या करना है, माफ़ करना है। क्यों? क्योंकि अगर मैं उसको माफ़ नहीं करूँगा तो परमेश्वर मुझे माफ़ नहीं करेगा। आप यीशु मसीह का लहू लगा लो, उपवास कर लो, प्रार्थना कर लो, लेकिन सिंपल रूल है, तुम मनुष्यों के अपराध क्षमा ना करोगे तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा ना करेगा। क्योंकि ये जो वचन है प्रियो, ये व्यक्ति ने नहीं लिखा है, यीशु मसीह का वचन है। तो ये वचन के अनुसार ही स्वर्ग में काम होता है। वहाँ पे बाबू बीच में जाके कुछ नहीं कर सकता आपके लिए। तो कहने का मतलब है कि जब हम पश्चाताप करते हैं और हम चाहते हैं परमेश्वर हमारे पापों को माफ़ करे, सबसे पहले ये अपने आप को जांचो कि आप किससे खुन्नस में हो, आप कितने लोगों को, लोगों ने आपके विरुद्ध किया है और आपने उन्हें माफ़ नहीं किया है। और जब तक आप उन्हें माफ़ नहीं करोगे, आपने जितना भी पश्चाताप किया उसका कोई माफ़ी नहीं मिला, सिर्फ आपका टाइम वेस्ट हुआ है। इसलिए क्या लिखा है, स्वर्ग और मनुष्य, ये दोनों एस्पेक्ट के साथ हमें मसीह जीवन को जीना है। तो आखिरी सवाल ये उठता है, हमें कितनी बार क्षमा मिल सकती है? तो आंसर सिंपल है, जितनी बार भी आप पाप करते हैं क्षमा आपके लिए उपलब्ध है, लेकिन अगर आप ये चारों चीज़ों के अनुसार चलते हो। अगर आप पश्चाताप करते हो, विश्वास में अपने पापों को अंगीकार करते हो और अपने जीवन में आप किसी और व्यक्ति को क्या नहीं करते, उसका गुस्सा पकड़ के नहीं चलते, आप जितनी बार भी पाप करोगे आपको क्षमा मिलेगी। लेकिन सवाल ये उठता है, अनुग्रह है इसका मतलब क्या ये है कि हम अनगिनत पाप करते जाएं? हम अनुग्रह में हैं, मैं माफ़ी मांगूंगा तो मुझे माफ़ी मिल जाएगी, तो क्या ये हमें लाइसेंस देता है कि मैं पाप कर सकता हूँ? तो ये प्रश्न और उत्तर दोनों हम एक जगह देखते हैं, रोमियो छः उसका एक और दो। छः एक में प्रश्न है और दो में उत्तर है। क्या लिखा है? तो हम क्या कहें, क्या हम पाप करते रहे कि अनुग्रह बहुत हो? कदापि नहीं। हम जो पाप के लिए मर गए तो फिर आगे को उसमें कैसे जीवन बिताएं। सिंपल। जब हम पाप के लिए मर गए हैं तो हम आगे कैसे उसमें जीवन बिताएं? तो अगर आप वही पाप में जी रहे हो, मतलब आप पाप के लिए मरे नहीं हो। एज अ ह्यूमन बीइंग ऐसे बहुत सी गलतियां हैं, ऐसे बहुत से पाप हैं जो क्या होता है हमारे जीवन में रहता है, हम उससे जूझते रहते हैं। परमेश्वर जानता है हम सबके जीवन में कुछ ना कुछ गलतियां हैं, कुछ ना कुछ पाप है जो हम नहीं करना चाहते, हम रुकते हैं, दो दिन, एक हफ्ता, तीन हफ्ता हमसे हो जाता है। लेकिन परमेश्वर जानता है ये, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसको एक्सप्लॉइट करें। क्योंकि जब हम हिब्रूज 10:26 पढ़ते हैं, इब्रानियों 10:26 वहाँ लिखा है, क्योंकि सच्चाई की पहचान प्राप्त करने के बाद यदि हम जानबूझकर पाप करते हैं तो पापों के लिए फिर कोई बलिदान बाकी नहीं। नेक्स्ट वचन क्या लिखा है? हाँ, दंड का एक भयानक बाट जोना और आग की ज्वलन बाकी है जो विरोधियों को भस्म कर देगा। क्या दिखाता है वो? नरक। आपको पता है ये पाप नहीं करना, लेकिन आप क्या करते हो? आप वो पाप जानबूझकर करते हो, तो उसके लिए कोई बलिदान नहीं है। आप पाप को एंजॉय करोगे, कोई बलिदान नहीं है। परमेश्वर जानता है आपके जीवन में आप कि-, क्या सोच के साथ करते हो। जब आपसे कोई गलती होती है और आपके अंदर में गिल्ट नहीं फील होता, आपको लगता है कि मैं माफ़ी मांगूंगा मिल जाएगा, तो वो पाप की माफ़ी कभी नहीं मिलने वाली, क्योंकि आप जानबूझ के कर रहे हो। लेकिन जब आपसे गलती हुई और गलती होने के बाद एकदम से आपको क्या लगता है, गिल्ट फील होता है कि मैंने जो किया वो पासबान के खिलाफ नहीं किया, मैंने परमेश्वर के विरुद्ध किया। वो गिल्ट फील जब होता है वो दिखाता है कि परमेश्वर अभी भी आपके जीवन में काम कर रहा है, परमेश्वर ने आपको छोड़ा नहीं है। लेकिन जिस दिन आपने पाप किया, आपने गलत किया और आपको एक परसेंट भी बुरा नहीं लगा और एक परसेंट भी आपको गिल्ट नहीं आया, तो समझ लेना कि परमेश्वर का आत्मा आपको छोड़ के जा चुका है। इसलिए बहुत ज़रूरी है पश्चाताप करना, परमेश्वर के साथ चलना, अपने आप को एनालाइज करना। परमेश्वर ने पर्सनली तीन बार चीज़ों को लिखा है अपने हाथों से। पहला, जब उसने मूसा को दस आज्ञाएं दी, लेकिन मूसा ने उसको क्या किया? तोड़ दिया। दूसरी बार दानियल की किताब में हम देखते हैं कि परमेश्वर उंगली से लिखता है।
और तीसरी बार हम यूहन्ना में देखते हैं आठ उसका एक से ग्यारह, जब वो पापी स्त्री वैश्या को पकड़ते हैं और यीशु मसीह को बोलते हैं मूसा के नियम के अनुसार इसको क्या करना चाहिए, पथरवा करना चाहिए। लेकिन यीशु मसीह झुकता है और रेत में या मिट्टी में क्या करता है, लिखता है। हम नहीं जानते यीशु मसीह ने क्या लिखा, लेकिन बहुत से लोग बोलते हैं, और मैं भी वो, मुझे भी लगता है हो सकता है यीशु मसीह लिखते हैं फॉरगिवन, माफी, क्योंकि यीशु मसीह एंड में अब उस स्त्री को बोलते हैं go and sin no more, जाओ और पाप ना करो। कहने का मतलब है प्रियो, हम जो चीज़ आसानी से लेते हैं, हम जो चीज़ इमीडिएट पाते हैं, उसके पीछे बहुत बड़ा कुर्बानी है, वो है यीशु मसीह। और जितना हम यीशु मसीह के मृत्यु को हम समझेंगे कि यीशु मसीह ने मेरे लिए क्या किया। हम लोग जब भी पैशन ऑफ द क्राइस्ट देखते हैं, या दया सागर देखते हैं, या कुछ भी ऐसा देखते हैं जो यीशु मसीह हमारे लिए सहा, हम दो तीन दिन कितना लाइन में चलते हैं। अगर आप पैशन ऑफ द क्राइस्ट देख के तीन दिन लाइन पे चलते हो तो एक ही चीज़ करो, हर तीन दिन के बाद पैशन ऑफ द क्राइस्ट देखो। जब तक, जब तक आपको ऑटोमेटिकली अपने हिसाब से आप बिना पाप करके चल सकते हो। लेकिन हम जब देखते हैं कि यीशु मसीह को इतना मारा गया, गाड़ा गया, मार मार, मार के इतना लहूलुहान हुआ, और तब लगता है कि हाँ मुझे अच्छा चलना चाहिए, वो कुछ भी नहीं है। बोलते हैं जब यीशु मसीह मरा तो यीशु मसीह के रीढ़ की हड्डियाँ जो थी, ये जो हड्डियाँ यहाँ रहते रिब्स, वो दिखते थे, उसके पीठ पूरे उखड़ गए। ऐसी मौत वो मरा किसके लिए? हमारे लिए, जो हम एक छोटा सा छोटा विश्वास योग्यता नहीं दिखा सकते, एक छोटा सा छोटा पाप को हम ना नहीं बोल पाते। तो हमेशा समझना है कि जब आप बोलते हैं प्रभु जी मुझे माफ कर, अपने लहू से धो के शुद्ध कर, तो उसके लिए कीमत चुकाई गई है। वो कीमत ऐसा नहीं था कि यीशु मसीह गए और हैंग कर दिया, नहीं, उसके पहले उसको तड़पाया गया। वो मौत कोई नहीं सोच सकता। इसीलिए जब हम मसीह जीवन जीते हैं, हम क्यों बोलते हैं पवित्र जीवन जियो, अच्छा जीवन जियो, क्योंकि उसके लिए एक बहुत बड़ा प्राइस पे किया गया है, बहुत बड़ी कीमत चुकाई गई है। उस अन-, इसीलिए जब हम मसीह जीवन को जीते हैं, हमें क्या करना है? पवित्रता से जीना है, विश्वास योग्यता के साथ जीना है, अच्छे से चलना है, ताकि हमारे बोलचाल में, चाल चलन में, रहन सहन में हम फिर से यीशु मसीह को क्रूस पे चढ़ाने वाले ना बने। आइए हम प्रार्थना करें।
प्रेमी परमेश्वर, आपके सन्मुख में फिर से हम शाम के समय आते हैं। आपने सुंदर सा मौका दिया, इसलिए आपका धन्यवाद देते हैं। कुछ समय प्रभु जी आपके सन्मुख में बैठ के प्रभु जी आपके वचन से सीखने के लिए प्रभु जी आपने मदद किया, इसलिए आपका धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। प्रभु जी जो वचन बोया गया उसको शैतान चुराने ना पाए प्रभु जी, आपके लहू के बाड़े में डालते हैं, दूतों का पहरा बनाए रखिए प्रभु जी। आगे के समय को भी आपके हाथों में देते हैं। छोटी सी विनती आपके बेटे यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, सुन और कबूल कर। आमीन, आमीन, आमीन।
तो आप विवाह के लिए आगे कदम बढ़ाने को तैयार हैं। बधाई। इससे पहले कि आप अपनी शादी के दिन की तैयारी में जुट जाएं, योजना बनाएं और परेशान होने लगें, एक सबसे महत्वपूर्ण बात न भूलें, आपकी शादी। एक अध्ययन के अनुसार विवाह पूर्व परामर्श या वैवाहिक थेरेपी पूरा करने वाले जोड़ों में तलाक की संभावना 31% तक कम होती है और कोर्टशिप टू मैरिज इसमें आपकी मदद करता है। हमारे कोर्स और पाठों में विवाहित जीवन के संघर्षों, वास्तविकताओं और रोजमर्रा की दिनचर्या जैसे कई विषय सम्मिलित किए गए हैं। इस कार्यक्रम पर कई जोड़ों का भरोसा रहा है जो जिंदगी के इस नए स्तर पर जाने के लिए तैयार हैं। लेकिन इसके लिए सिर्फ हमारी बात को ही न माने, आप अपना पहला पाठ मुफ्त सीख सकते हैं। एक बार जब आप कोर्टशिप टू मैरिज के साथ रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आप हमारी 30 दिन की मनी बैक गारंटी द्वारा भी सुरक्षित रहते हैं और आप तैयार हैं एक सुखी वैवाहिक जीवन के लिए। courtship2marriage.com पर आज ही अपना पहला लेसन शुरू करें।